विभाज्यता का यह सवाल लगभग लगभग हर परीक्षा में पूछा ही जाता है और लड़के इस सवाल को देखकर छोड़कर एग्जाम से चले आते हैं। यह सवाल बिल्कुल आसान है, इसको हल करने का सबसे आसान तरीका क्या है, आइए समझते हैं। सवाल दिया है, सवाल कह रहा है कि यदि ग्यारह अंकों की संख्या पाँच चार तीन दो चार सात यक्स नौ छः आठ वाई नब्बे से विभाज्य है तो चार यक्स प्लस पाँच वाई का मान कितना होगा। देखिए इस सवाल में कहा है नब्बे से विभाज्य है, लेकिन आप नब्बे का विभाज्यता का नियम नहीं जानते हैं, लेकिन नब्बे को आप लिख सकते हैं नौ गुणे दस लिख सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर यह पूरी संख्या नौ और दस से कट जाएगी तो नब्बे से भी कट जाएगी। देखिए कोई संख्या दस से तभी कट सकती है जब इकाई का अंक शून्य हो, तो इसका मतलब यहाँ पर इकाई का अंक क्या है, y है। इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि y का वैल्यू क्या होना चाहिए था, शून्य, y का वैल्यू शून्य होगा। ठीक है, अब आती है बात x का वैल्यू कितना होगा, तो आप नौ का विभाज्यता का नियम चेक कर लीजिए। नौ का विभाज्यता का नियम क्या कहता है कि अंकों का योग अगर नौ से कट गया तो पूरी संख्या नौ से कट जाएगी। अब आप इसे जोड़ेंगे कैसे, जहां जोड़ने, जिस अंकों को जोड़ने के बाद जो ही नौ बना तुरंत आप इसको उसको जो है इग्नोर कर दीजिए, हटा देंगे। जैसे यहाँ से देखिए पाँच और चार जोड़ेंगे तो नौ बन जाएगा, नौ खत्म कर दीजिए। ठीक, यहाँ से सात और दो नौ बन गया, खत्म कर दीजिए। छः और तीन देखिए नौ बन गया, खत्म हो गया। ठीक है, और नौ तो है ही है, इसको भी खत्म कर दीजिए, ये नौ खत्म हो गया। ठीक, नौ खत्म हो गया। अब देखिए अब क्या बचा है, आठ बचा है और चार बचा है, तो आठ चार होता है बारह, आठ चार बारह हो जाएगा। इसका डिजिट सम करेंगे तो तीन हो जाएगा, तीन हो जाएगा। इसका मतलब इसका डिजिट सम तीन आ रहा है, तो तीन को नौ बनाने के लिए आप यक्स के स्थान पे क्या रख सकते हैं, तो आप यक्स के स्थान पर रख सकते हैं छः। ठीक है, यानी यक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब रख लीजिए यहाँ पर मान चार गुना यक्स, यानी चार गुना चार का यक्स का वैल्यू छः है, छः चौक चौबीस हो जाएगा, प्लस यहाँ वाई का वैल्यू जीरो है, जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो छः चौक चौबीस यानी चौबीस इस प्रश्न का उत्तर है, ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है।